मिथुन राशी मासिक राशीफल फरवरी दोजार चोबिस के लिए तो चलिए शुरू करते हैं राशीफल सुरुआत करते हैं पारिवारिक जीवन से महीने की सुरुआत पारिवारिक जीवन के लिए अच्छी रहेगी और पूरे महीने प्रेम बना रहेगा हाला कि महा के मध्य में सदस्यों के बीच किसी बात को लेकर कहा सुनी होगी लेकिन बड़े बुजरगों के हस्त शेप से वह जल्दी सुलज भी जाएगी आप किसी रिस्तिदार के साथ मिलकर कुछ नया शुरू करने का प्लान भी कर सकते है चचेरे भाई या बेहन के साथ संबन्द मजबूत होंगे और आप उन्हें और अच्छे से जान पाएंगे दूर के किसी रिस्तिदार का स्वास्त खराब रह सकता है और उनके जीवन पर भी संकट आ सकता है माता पित्ता आपसे किसी बात की आशार रखेंगे ऐसे में उनसे खुलकर बात करें और सभी का संबान करें व्यापार वे नोकरी व्यापार ही है तो इसमा अधिक खर्चे होंगे आप अपने व्यापार को बढ़ाने पर जोड़ देंगे और इसके लिए कुछ नया करने का प्रियास करेंगे परिवार में सभी के साथ आपको लेकर चर्चा भी संभव है आपका कोई अपना इसमें साहता करेगा व्यापार को लेकर शंका में रहेंगे लेकिन भविश्य की द्रिस्टी से ही है सुपल देने वाला होगा सरकारी एदिकारी इसमा अपने काम को लेकर कुछ होंगे और कार्याले में उनको लेकर सकारात्मक महौल बनेगा सबी आपके काम से खुश दिखाईं देगे हलाकि नीजी नोकरी कर रहे हैं लोगों को इसमा के मद्धे में किसी परिशानी के सामना करना पड़ेगा सह कर्मी आपके काम से खुश नहीं दिखाईं देगे और उनके दुआरा आपका आहित करने का भी परियास किया जा सकता है शिक्षा वे करियर परतियों की परिक्षा के त्यारी कर रहे चातर इसमा अपनी पढ़ाई के सिलसले में यात्रा पर जा सकते है उनकी परिक्षा भी आयोजित होगी और ऐसे में पूरा ध्यान उसी और होगा मन को विचलित होने से रोके अनिता परिणाम विपरित रह सकते हैं यदि स्कूल में है तो करियर को लेकर किसी का मार्ग दर्शन तो मिलेगा लेकिन वे परियाप्त नहीं होगा कोलिज के चात्र अपने लिए कुछ नया करने का सोचेगे लेकिन उसमें ज्यादा सफल नहीं हो पाएंगे किसी कोर्स को जाइन किया हुआ है तो उसमें लाब मिलेगा यदि आप एक से ज्यादा भासा बोलने में शक्षम है तो उस शेत्र में नोकरी मिल सकती है होटल मेंजिमेंट के चात्र इसमा अपना विशेश ध्यान रखे प्रेम जीवन यदि आप किसी के साथ एक वर्ष से ज्यादा के समय में प्रेम समझ में है तो इसमा आप दोनों के लिए सुब नहीं है आप दोनों के बीच कोई तीसरा व्यक्ति आ सकता है जिसके दरार डालने का परियास किया जाएगा सिंगल है तो सोशल मीडिया पर किसी के प्रति आकर्षन का भाव आएगा और उनके साथ सकारात में बाचेत भी सुरू हो जाएगी विवा को अभी कुछ समय हुआ है तो आपकी पदनी का ध्यान रखे क्योंकि उनसे आपसे किसी बात को लेकर आशंका रहेगी जिससे विवा को जादा समय हो गया है उन्हें अपने जीवन साती का भरपूर साथ मिलेगा और दोनों के बीच प्रेम संबंदों में बढ़ोतर स्वास्त जीवन बीपी की बीमारी है तो इस माँ अपना ध्यान रखे वो डोक्टर के संपर्क में रहे अन्यत्था इस्तिति बिगड़ सकती है किसी चीज़ से अलर्जी है तो उस और भी ध्यान बना कर रखे सारे रिक रूप से कोई बड़ी समस्या नहीं होगी लेकिन मह के मध्ये में सिर्दर्द सिकायत रह सकती है कुछ मिल आकर पूरा मास ही रहेगा लेकिन महा का मध्येश के अच्छा नहीं इस दोरान सिर्दर्द के साथ साथ मन में बेचैनी अशान्ती घुटन इतियादी की समस्या परिशान कर सकते है इस इस्तिति से बचने के लिए सुभे के समय कम से कम आदे घंटे प्राणयाम करने की आदट डालेंगे तो बहतर रहेगा मिथुन राशी के लिए लकी नंबर रहेगा फरवरी में तीन और लकी कलर रहेगा ग्रे जे शिरी राम